नौ साल का बच्चा बना ADG, अधिकारियों ने देखते ही किया सैल्यूट। आवभगत करने लगे बड़े बड़े अधिकारी। नौ साल के बच्चे ने कुर्सी पर बैठते ही देखनी शुरू कर दी फाइलें। हाथ बांधे खड़े नजर आए कई थाना प्रभारी। बच्चे के दादा बोले, हम ADG वाराणसी के आभारी। वाराणसी में एक नौ साल के बच्चे को ADG बनाया गया। बच्चे ने ADG बनते ही कुर्सी संभाली तो बड़े बड़े अधिकारी भी बच्चे को सलाम करते नजर आए। बच्चे ने ADG की जीप में बैठकर क्षेत्र का भ्रमण किया, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। लोग वीडियो को खूब पसंद कर रहे हैं और शेयर भी। लोग जानना चाह रहे हैं कि नौ साल का बच्चा आईपीएस कैसे बना, इसके पीछे रहस्य क्या है। आज हम आपको इसी बारे में पूरी खबर बताने व सुनाने जा रहे हैं। दरअसल अभी हाल ही में वाराणसी जोन के ADG कार्यालय में सुपौल के 9 साल के बच्चे ने सशस्त्र ADG का कार्यभार संभाला। जानकारी के मुताबिक बच्चा कैंसर पीड़ित है, उसकी अंतिम इच्छा आईपीएस अफसर बनने की है। बच्चे के इस सपने को पूरा करने के लिए वाराणसी जोन के ADG पीयूष मोडिया ने उसे एक दिन के लिए अपना कार्यभार सौंप दिया ताकि उसकी अंतिम इच्छा पूरी हो सके। वैसे ये कोई साधारण घटना नहीं थी, बल्कि बच्चे की अंतिम इच्छा पूरी करने का एक अनोखा और दिल को छू लेने वाला तारीफ काबिल प्रयास था। एक दिन के लिए ADG बने बालक का नाम प्रभात रंजन भारती है, जो कि प्रतापगंज प्रखंड के तेकुना वार्ड नंबर छह का निवासी है, जिसके पिता का नाम रंजीत दास व माता का नाम संजू देवी है। बच्चे की उम्र अभी महज नौ वर्ष है। प्रभात के माता पिता बताते हैं कि उनका बेटा ब्रेन कैंसर से पीड़ित है, जिसका लहरतारा स्थित टाटा मेमोरियल सेंटर के अस्पताल में इलाज चल रहा है। जानकारी के अनुसार मेक अ विश नामक संस्था की ओर से गंभीर रूप से पीड़ित बच्चों की इच्छाओं को पूरा कराया जाता है। संस्था के सदस्यों ने कैंसर हॉस्पिटल में प्रभात से मुलाकात की तो उसने आईपीएस बनने की इच्छा जाहिर की। इसकी जानकारी होने पर वाराणसी जोन के ADG पीयूष मोडिया ने बीते दिन बच्चे को उसके पिता रंजीत और मां संजू के साथ बुलाया और फिर प्रभात रंजन की इच्छा पर उसे एक दिन का ADG बनाया गया। प्रभात ने सशस्त्र बल के साथ ADG का चार्ज लिया। पूरी प्रक्रिया के बीच ऑफिस में पुलिसकर्मी और वहां तैनात गार्ड ने ADG को सलामी दी। इतना ही नहीं, एक दिन के ADG ने कार्यालय और परेड का निरीक्षण किया। साथ ही ADG चार्ज लेने के बाद आईपीएस पीयूष मोडिया ने प्रभात को गुलदस्ता भेंट किया। इसके बाद पुलिस टीम की मौजूदगी में ससम्मान अपनी कुर्सी पर बैठाया। कार्यालय में सभी पुलिसकर्मी प्रभात से मिले और सलामी दी। इसके बाद जिप्सी में बैठकर प्रभात को क्षेत्र में घुमाया गया। फिलहाल इस समय प्रभात यूकेजी का छात्र है। पिछले साल ही प्रभात के माता पिता को जानकारी हुई कि उनके बेटे को कैंसर है, तो वहीं प्रभात के दादा ने ADG के प्रति आभार जताया और कहा कि उनके नन्हे पोते की इच्छा पूरी कर ADG साहब ने मानवता व पुलिस धर्म का पालन किया। हम उनके प्रति आभार प्रकट करते हैं। कहा कि प्रभात रंजन नवंबर दिसंबर 2023 में बीमार पड़ा। जब उसे विराट नगर नेपाल अस्पताल में जांच करवाए तो पता चला कि उसे कैंसर है। डॉक्टर ने बनारस रेफर कर दिया। पीड़ित बच्चे के पिता जीविका प्रतापगंज में कार्यरत है। प्रभात रंजन के तीन भाई बहन है, जिसमें वो सबसे बड़ा है। एक भाई तीन वर्ष का है और एक बहन पांच वर्ष की है। फिलहाल इस समय ये खबर खूब चर्चाओं में है कि नौ साल का बच्चा ADG बना। लोग वाराणसी के ADG के इस नेक काम की खूब प्रशंसा कर रहे हैं। आप इस खबर को लेकर क्या कहना चाहते हैं? आप अपनी राय हमारे साथ कमेंट बॉक्स में लिखकर साझा कर सकते हैं। Bureau report, PDN news.